नमस्ते मेरा नाम Drn attain डिश लहाई जो एक डिश जाते हैं और हम जो आज बनाएंगे ये और जो बनाएंगे बहुत और डेरी फ्री ऐसा बनाएंगे एक हेल्फ कॉंशंचनी hoop होगा और खाने के लिए अच्छा सबसे पहले पहले जो इंग इंग्रिडेंट बिखा देता हूं ढesebach उबनाग को भबन के पॉरण न आपके पास अगर थै तो मस्टड जीरा सॉंख समेथी कि यह डालते हैं और आप इसमें हुल रेट चिली बीडाल सकते हैं चोvy स्वीजित होगा इसमें जो नैचरल होगा जो शुकर नहीं डालते हैं जो गूड़ होता है और यह बनाएंगे और मैंगो को इवन काटेंगे आप जैसे मैंगो की वेजज काट लेंगे देख लिए यह वेजज इक्कुल साइज होने चाहिए क्योंक अगर इक्कुल साइज नहीं होगी कोई ओवर कुक हो जाएगी कोई रो हो जाएगी सो कुक होने में सेम लगागा और टेक्सर अच्छा रहेगा तो सबसे पहले हम इसको पंच पूरण को ड्राइ रोस्ट कर लेंगे तो हांडी हीट हो जाएगी इसके बाद इसको हल्का स्लोव फ्रेम पे इसको आन कर देंगे तो इसको स्लोली स्लोली होता रहेगा बाइस साइड हम इसका मसाला त्यार करेंगे जिसमें नॉर्मली आप हल्का सा टरूरिक और अफ रेड चिली क्योंकर राजिस्तान में स्पाइसी बहुत खाते हैं और इसमें साल्ट या बलाक शॉल्ट दोनों आड़ कर सकते हैं तो सॉल्ट से इतना होगा निट अगर आपके पास बलाक सोल्ट है थो बलाक सॉल्ट भी आड़क कर रहने कि इसको आप वुर्टर के साथ को यह स्पाइव मिक्शल स्था टैयार कर लिजीए और स्लोली स्लोली यह कुक भी होगा जैसे भी आप यह स्पाइसीज कुक होंगे तो उसका एक फ्लेवर आएगा जो फ्लेवर रोस्टेट फ्लेवर होगा जिसे यह अम्चुर अच्छा बनेगा स्लोल फ्लेम भी कुक करना अगर आप ज्यादा फ्लेम पर कुक करोंगे तो आपके स्पाइसीज जल जाएंगे और जो स्पाइसीज का टेक्शर अलग हो जाएगा जिससे कि आपकी कोई भी करी बनावे उसमें जो फाइनल प्रोड़क्ट वो अच्छा नहीं आएगा तो यह हमारा जो स्पाइसीज भून चुके हैं अब हम इसमें जो यह रेट चिली वाला मिक्सर है सौल्ट टर्मरिक वाला मिक्सर इसमें प्रॉपर वाटर डालेंगे क्योंकि इसको पगाना पड़ेगा क्योंको ऑल फ्री है इसलिए हम टैंपरिंग में ड्राइब गाएगे तो यह मसाला थोड़ी द्रम nel5 वू जाएगा उसके बाद उसके बाद जयाईगरी आइड तीई देखे आम मसाला तेयर हो गया है इसके बाद जो डालेंगे इसके अंदार जो मैंगो वेजस जो पील करके काटेगे हैं जो यह और राइट नहीं होने जैसे गुठली वाले नहीं होने चाहिए गुठली वाले हैं तो पकने में थोड़ा टाइम लगता है तो मैं इसको पहले पकाऊंगो इसको हल्का सा कुक हो जाएगा उसके बाद हम जैगरी वगरा इसको कोईबी अगर शूगर या जैएगरी डालने के बाद कोई बी चीज़ा है पकती नहीं है तो इसको एक बार हल्का सा कुम कर लेंगे तो अभी यह हमारे जो मैंगोज हैं वो कुक हो चुक हैं तो अब कुक होने के बाद हम जैगरी डालेंगे अगर आपके पास जैगरी नहीं है तो आप शुगर भी डाल सकते हैं यह ओर्गिनिक जैसे देशी विलेज का गुड़ है यह होमेड है नाकि मशिनरी है तो हम इसमें गुड डालेंगे गुड नॉर्मली मीठा ही ज़्यादा होगा तो आपको टेस्ट जैसा पसंद हो वैसा बनाईएगा अगर आप मीठा ज्यादा नहीं खाते तो कम डालें तो तो मैंने थोड़ा कम डाला है अगर ज्यादा गुड या शुगर डालेंगे तो एक लॉंजी बन जाएगा तो वो डिफरेंट हो जाएगा लॉंजी नहीं ही है यह केरी का आमचूर है और यह स्पाइसी होती है तो नॉर्मली इसकी जो वाटर कंदिस्टेंस्टी होगी वह ज्यादा लिक्विडी भी नहीं ज्यादा टाइट भी नहीं रखे कि शुगर है यह थंड शुगर या गोड जोगी होगा वह थंडा होने के बाद और गाड़ा हो जाएगा और इसको आप किसी भी ब्रेट के साथ जैसे नॉर्मल एज करी भी खा सकते हो और साइड कंप्लिमेंट भी किसी फूड के साथ अाराम से चल जाएगे कि इसमें स्पोयलेज उने के कोई बी चैंसे नहीं रहता है है क्योंकि यह o ऐज अग्यों करने के यह लाइट ब्रेड़ी अच्छी रहती है जैसे रोटी तवा रोटी होगी पराठे हो गए तो इन ही के साथ अच्छा रहेगा और आपको यह पसंद आएगी और होम रेसिपी है और फ्री हेल्दी और और अगनिक रेसिपी है इसमें कोई भी ऐसे ने कोई भी मार्केट वाली चीजें नहीं है सब होम प्रड़क्ट है थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग वीडियो अ झाल